नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों हम लोग सॉल्व कर रहे थे प्रीवियस ईयर DSSSB के पेपर की आंसर की और 27 अगस्त का हम पेपर सॉल्व कर रहे थे, जिसमें से टेक्निकल जो क्वेश्चन है वो सबसे पहले अपन सॉल्व कर रहे थे और 50 क्वेश्चन अपने कंप्लीट जो है वो हो चुके थे। रिमेनिंग जो 50 क्वेश्चन है वो आज की क्लास में हम कंप्लीटली सॉल्व करने वाले हैं। मैं कोशिश करूंगा विद इन 25 टू 30 मिनट जो है कंप्लीटली सेशन को कंप्लीट कर दे, क्योंकि आपको ज़्यादा नीड नहीं है रेशनल की, नहीं आपको किसी सॉल्यूशन की ज़रूरत है, आपको सिर्फ और सिर्फ पेपर जो है उसके क्वेश्चंस की ज़रूरत है। तो उसी हिसाब से अपन चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं हमारी भी। आप लोगों का जो रिस्पॉन्स मिलता है उसके हिसाब से जो है सिर्फ और सिर्फ आपको तो 5 मिनट से 10 मिनट के अंदर, सिर्फ और सिर्फ 5 से 10 मिनट में आपको पूरी क्लास दे दी जाए, बस इतना ही आपका रिस्पॉन्स मिलता है। तो कोई बात नहीं, जैसा आप चाहते हैं वैसा हम भी आपके लिए तैयार हैं। तो कोशिश करेंगे विद इन 25 टू 30 मिनट जो है कम्प्लीटली क्लास को कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन देखिए, what is टेलेंजेक्टेसिया। जो टेलेंजेक्टेसिया है इसका मतलब क्या है? तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। बाकी ऑप्शंस आप पढ़ते रहना साथ साथ में। Dilated superficial cutaneous small blood vessels, जो स्मॉल ब्लड वेसल्स है उनका डायलेशन हो जाना, सुपरफिशियली या फिर क्यूटेनियस, क्यूटेनियस जो है वो डेवलप हो जाना, वो कंडीशन आपके कहलाती है टेलेंजेक्टेसिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है presence of clot and inflammation in vein are feature of which of the following options. यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं जिनमें से आपको बताना है कौन सा या किसका फीचर है क्लॉट का प्रेजेंस होना और वेन में इन्फ्लामेशन होना। तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा थ्रोम्बो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस। यहाँ पे आपका ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following statement is not related to compensatory stage in shock. Shock की कंपनसेटरी स्टेज से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट नहीं है? तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा patient skin is hot and sweaty. ये कंपनसेटरी स्टेज का क्या नहीं है, कंपनसेटरी स्टेज से रिलेटेड नहीं है। बाकी जो तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं तीनों को अच्छे से याद कर लेना, दिमाग में बिठा लेना, पूछा जा सकता है शॉक के कंपनसेटरी स्टेज के करेक्टरिस्टिक फीचर को लेकर, और इनमें से एक ऑप्शन आपको मिल सकता है, तो तीनों को आप अच्छे से याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब what is the normal PaCO2 range of an arterial blood sample. ABG sample के अंदर जो नॉर्मल PaCO2 है ये कितना होता है, ये सिंपल सा आपको सवाल पूछा गया। सही जवाब हो जाएगा आपका 35 टू 45 mm Hg। ABG को लेकर बहुत सारे सवाल बनते हैं और नॉर्मल जो पीएच है वो आपकी 7.35 टू 7.45, ये आप सभी को पता होगी। एंड बात करते हैं PaCO2 की, तो PaCO2 35 to 35 45 and जो आपका HCO3 है वो होता है 22 टू 28 mmHg। तो इस प्रकार से अलग अलग जो है वैल्यूज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, How is the functional residual capacity measured? FRC जो है कैसे मेजर करते हैं? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ERV प्लस RV, यानी कि expiratory reserve volume plus residual volume. इससे हम एफआरसी को मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Mister Roy is diagnosed with bronchial asthma and is being treated for the same with corticosteroid. What are the anticipate side effects? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है कि पेशेंट है ब्रोंकियल अस्थमा का जिसको कॉर्टिकोस्टेरॉइड दी गई है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड का आपको साइड इफेक्ट बताना है कि क्या साइड इफेक्ट जो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स को देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा ऑस्टियोपोरोसिस ये कॉज करती है, ओबेसिटी, बिल्कुल कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो खाते हैं वो मोटापे का शिकार हो जाते हैं, इम्यूनोसप्रेशन का काम भी करते हैं। तो ये तो कुछ साइड इफेक्ट्स है जो आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, If a nurse evaluate an ECG and find saw tooth P wave then what would be diagnose. देखिए सॉ टूथ जो पी वेव है वो ईसीजी में आपको देखने को मिल रही है, तो आप समझ गए होंगे कि कौन सी बीमारी जो है इस पर्सन को हुई है या फिर किससे ये डायग्नोस हुआ है। तो आपको सही जवाब कर देना है एट्रियल फ्लटर। एट्रियल फ्लटर के अंदर ईसीजी की जो पी वेव देखने को मिलेगी वो कैसी होगी, सॉ टूथड, बिल्कुल सॉ टूथड जो है वो आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Osler's node are feature of, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑस्लर्स नोड जो है किस बीमारी में देखने को मिलते हैं? सही जवाब करना आपको इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस। देखिए यहाँ पे दो एंडोकार्डाइटिस है, एक है रूमेटिक, रूमेटिक, एक है इन्फेक्टिव। ध्यान रखना है ऑस्लर्स नोड जो है वो इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the patient is posted for intravenous pyelogram, which of the following are correct intervention. एक पेशेंट है जिसका आईवी पाइलोग्राम करना है और यहाँ पे कुछ इंटरवेंशंस दिए हुए हैं जिनमें से आपको करेक्ट इंटरवेंशन बताना है। यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा असेस फॉर आयोडीन सेंसिटिविटी। किन आ, कुछ लोगों को जो है आयोडीन से एलर्जी होती है या सेल्फिश से एलर्जी होती है, तो ऐसे लोगों को पहले ही असेस कर लेना है कि आयोडीन सेंसिटिविटी से वो कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a nurse is taking care of a patient with syndrome of inappropriate antidiuretic hormone यानी SIADH, which one of the following are correct intervention for this condition? एक पेशेंट है SIADH का, इस, इसके लिए कौन सा एक करेक्ट Nursing इंटरवेंशन होगा? तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा option second, restrictive fluid intake to not more than 1000 ml per day. Option second आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट, सेक्शन में पहला क्वेश्चन यानी कि 61 number question, identify the classic manifestation Parkinson disease. Parkinson disease के क्लासिकल मैनिफेस्टेशंस की बात करते हैं तो ट्रेमर्स आएंगे, रिजिडिटी होगी और ब्रेडिकाइनेजिया होगा। तो ये पार्किंसन डिजीज में आपको कुछ स्पेशल करेक्टरिस्टिक फीचर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 30 year old adult met with a motor vehicle accident 3 day ago and has diagnosed with fat embolism syndrome. Identify the type of fracture that has occurred. 30 साल का एक पर्सन है जिसका मोटर व्हीकल एक्सीडेंट हुआ है और 3 दिन उसको हो चुके हैं। फैट एम्बोलिज्म जो है उस पेशेंट में डायग्नोस किया गया है, फैट एम्बोलिज्म सिंड्रोम जो है उसमें डायग्नोस हुआ है। तो बताइए यहाँ पे इस पेशेंट के अंदर किस टाइप का फ्रैक्चर हुआ होगा। तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा femur fracture. Fat embolism syndrome जो है वो किस कंडीशन में देखने को मिलता है, किस फ्रैक्चर में देखने को मिलता है, तो आपको सही जवाब क्या करना है, फीमर फ्रैक्चर के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, which year was the child labour act pass. Child labour act जो है वो कब पास हुआ था, ध्यान रखना है 1986 के अंदर। इंपॉर्टेंट सवाल ये फिर से रिपीट हो सकता है। 1986 में चाइल्ड लेबर एक्ट जो है वो पास हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्हाट इज एंडोगेमी. एंडोगेमी से आप क्या समझते हैं? तो एंडोगेमी का मतलब है marrying within a same culture and ethnic group, यानी कि एक जो सेम कास्ट होता है, सेम कल्चर जो होता है, सेम एथनिक जो ग्रुप है, उसके अंदर अगर कोई भी मैरिज होती है वो आपकी कहलाती है एंडोगेमी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, separation of subject cases not longer than the longest usual incubation period is called. IP जो है वो लॉन्गेस्ट मतलब लंबे समय तक इंक्यूबेशन पीरियड जिस बीमारी का है और उसको नो लॉन्गर मतलब ज़्यादा लंबे समय तक सेपरेशन रखने की जरूरत नहीं होती है, वो आपका कहलाता है क्वारंटाइन। क्वारंटाइन एक होता है आइसोलेशन। आइसोलेशन का मतलब होता है कि जो पेशेंट है यानी कोई भी पर्सन है जो सस्पेक्टेड है, मतलब वो बीमार नहीं है, जैसे अभी कोरोना आया था तो सभी को आइसोलेट और क्वारंटाइन दोनों चीज़ें अभी काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हुई थी। आइसोलेशन तो उन पेशेंट्स यानी कि उस क्लाइंट या फिर उन पर्सन्स को रखा जा रहा था जो डिजीज़ के कांटेक्ट में आए हो, यानी कि वो भले ही उनको बीमारी ना हुई हो लेकिन वो कांटेक्ट में आए हो। क्वारंटाइन उनको किया जा रहा था जिनको बीमारी नहीं है लेकिन वो सस्पेक्टेड है, कहीं दूसरे स्टेट से इधर आ रहे थे, कोई यहाँ से वहाँ जा रहा था, तो उनको क्वारंटाइन किया जाता था पहले 7 से 14 दिन के लिए कि कहीं आपके अंदर कोई सस्पेक्टेड, अ, सिम्टम्स नज़र आएंगे तो आपको ट्रीटमेंट दिया जाएगा, इसलिए उनको अलग रखा जाता था। तो यहाँ पे क्वारंटाइन आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एज पर द IHR यानी international health regulations occurs of which of the following disease is not sorry to be notified to WHO। IHR जो है इसके तहत WHO ने कुछ डिजीज मतलब WHO को कुछ डिजीज के बारे में नोटिफाई करना होता है, कौन सी वो डिजीज कंडीशन है, तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा option third plague. Next question देखिएगा, The measurement of occurrence in same particular, uh, some particular event in a population expressed per thousand at given period of time is known as। बिल्कुल यहाँ पे एक सिंपल सी डेफिनेशन दी हुई है जो किसकी है, रेट की है। रेट जो है उसमें expected per thousand period of time पे अं-, अंदर जो भी सेम पर्टिकुलर जो इवेंट पॉपुलेशन है उसको मेजर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a type of research that is undertaken, uh, within a defined period of time on a group of people who share common characteristic is called as। देखिए यहाँ पे जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, कोहॉर्ट स्टडी, यानी कि किस टाइप की वो रिसर्च है जिसके अंदर define period of time on a group of people, group of people के जो टाइम्स का पीरियड है वो डिफाइन किया जाता है, जिनके अंदर जो भी कुछ शेयर किया जाता है वो सारा का सारा क्या होता है, कॉमन होता है। तो ये किसका करेक्टरिस्टिक फीचर है, तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, कोहॉर्ट स्टडी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, an endemic disease refers to. Endemic का यहाँ पे सवाल पूछा गया, तो ये एंडेमिक का मतलब होता है constantly presence of a disease in a given geographical area. मतलब एक पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया के अंदर कोई भी डिजीज कंडीशन अगर पर्टिकुलरली कंस्टेंटली प्रेजेंट है तो आपका कहलाता है एंडेमिक। और अगर कोई भी डिजीज कंडीशन इंपोर्ट हो रही है अनदर कंट्री तो आपका कहलाता है पेंडेमिक। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Uh, which of the following is not the way to acquired active immunity? Acquired active immunity का कौन सा एक वे नहीं है, तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा एंटीबॉडी ट्रांसफ्यूजन। बाकी यहाँ पे जो तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं ये एक्वायर्ड इम्यूनिटी के वे है, मतलब एक्वायर्ड इम्यूनिटी किसी को देना है तो डिजीज से अगर एक्सपोज होता है तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी, एक्टिव इम्यूनिटी जो बॉडी के अंदर क्रिएट हो जाती है, वैक्सीनेशन आप करते हैं वो एक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी के अंदर आता है। Exposure of sub clinical infection, infection से अगर एक्सपोज होता है उसके बाद जो इम्यूनिटी बनती है वो भी आपकी एक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी के अंतर्गत आती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Which committee is also known as health survey and development committee? यहाँ पे H S D C health survey and development committee को और किस नाम से जाना जाता है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा भौर कमेटी। कौन सी? भौर कमेटी। और अगर मुदलियार कमेटी की बात करें तो इसको कहते हैं health survey and planning committee. इसको क्या कहते हैं, डेवलपमेंट की जगह प्लानिंग हो जाएगा, बाकी सेम रहेगा। तो मुदलियार कमेटी जो है उसको health survey and planning committee कहते हैं और भौर कमेटी को health survey and development committee कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, On which day of menstrual cycle which oral contraceptive pills started? जो ओसीपी है यानी ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होने के कितने दिन बाद जो है स्टार्ट कर देनी चाहिए, फिर कितने दिन पे स्टार्ट कर देनी चाहिए? तो आप सभी को पता है फिफ्थ डे जो है यानी कि पाँच दिन बाद जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होता है उसके पांचवें दिन से आप जो है ओसीपी पेशेंट को प्रेस्क्राइब कर सकते हैं, पेशेंट जो ओसीपी ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Which of the following is an airborne disease? कौन सी एक एयरबॉर्न डिजीज कंडीशन है? तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा डिप्थीरिया। डिप्थीरिया जो है वो एयरबॉर्न डिजीज कंडीशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Lost to follow up in tuberculosis treatment means that, यानी कि ट्यूबरकुलोसिस ट्रीटमेंट चल रहा है और लॉस्ट टू फॉलो अप जो है इसका मतलब क्या होता है, ये सिंपल से आपको पूछा गया है, ये मीन्स जो है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा treatment is interrupted for two consecutive months और मोर, इन दो महीने से ज़्यादा तक अगर ट्रीटमेंट जो है इंटरप्ट हुआ है तो वो कहलाता है आपका लॉस्ट टू फॉलो अप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the most common source of infection in botulism, यानी कि बॉटुलिज्म जो है उसका मोस्ट कॉमन सोर्स क्या होता है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा कैंड वेजिटेबल। जो भी कैंड वेजिटेबल्स होती है वो बॉटुलिज्म कॉज करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the free chlorine which is expected to be available after one hour of chlorination is, यानी क्लोरिनेशन के एक घंटे बाद जो फ्री क्लोरीन होती है वो एक्सपेक्टेड नॉर्मली कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा 0.5 mg पर लीटर। एक लीटर में 0.5 mg है तो ये आपका नॉर्मल क्लोरीन लेवल को इंडिकेट कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, pea soup diarrhoea is feature of, pea soup diarrhoea जो है वो किस बीमारी का फीचर है, तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा टाइफॉइड या फिर टाइफॉइड फीवर भी ऑप्शन में मिल सकता है। टाइफॉइड फीवर जो है उसमें पी सूप डायरिया जो है वो देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a nurse ask the patient to remember an address consisting about four to five line that is not known to the patient. About five to ten minute later she ask patient to repeat the address, which aspect to patient memory is the nurse testing. देखिए एक पेशेंट है जिसको उसका एड्रेस पूछा जा रहा है और चार से पांच लाइन में उसको बताना है, पेशेंट जो है वो अपना एड्रेस नहीं बता पा रहा है। पाँच से दस मिनट बाद नर्स फिर से जो है सेम वही जो अभी एड्रेस पूछ रही थी वैसे वापस से उस पेशेंट से पूछ रही है। तो अभी यहाँ पे ये पूछना चाह रहा है कि ये जो मेमोरी टेस्ट कर रही है नर्स वो किस टाइप की मेमोरी की टेस्टिंग कर रही है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या होगा, रिसेंट मेमोरी, क्योंकि अभी भी पेशेंट आपके पास में है उसको आप एड्रेस पूछ रहे हैं, यानी कि उसकी रिसेंट मेमोरी को आप चेक कर रहे हैं। रिसेंट मेमोरी जो है पेशेंट की यहाँ पे दिख नहीं रही है क्योंकि वो एड्रेस बताने में असफल है, तो यहाँ पे रिसेंट मेमोरी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the therapeutic use of self. Self का थेराप्यूटिक यूज क्या होगा, यहाँ पे आपका सही जवाब होगा the ability to use one's personality consciously and full awareness. वो एबिलिटी जिसमें uh, खुद की पर्सनैलिटी को कॉन्शियसली एंड फुल अवेयरनेस के साथ में यूज लेता है वो होती है सेल्फनेस। वो क्या होती है, सेल्फनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, therapeutic range, what is the therapeutic range of blood lithium level. Blood lithium के थेराप्यूटिक रेंज आपको बतानी है, तो 0.8 milliequivalent per litre to 1.2 milliequivalent per litre जो है नॉर्मल ब्लड लिथियम लेवल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट सेक्शन, और ये रिमेनिंग जो 20 है क्वेश्चंस, ये नेक्स्ट लास्ट सेशन, मतलब सेक्शन आ चुका है। ब्लूलर फॉर स्किज़ोफ्रेनिया के जो सिम्टम्स दिए हुए हैं उनमें से कौन सा एक सिम्टम नहीं है, सबसे आपको पूछा गया है। ऑडिटरी हेल्यूसिनेशन आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, नहीं ये ब्लूलर फॉर एक सिम्टम के अंतर्गत नहीं आता है। बाकी जो तीन ऑप्शन है तीनों को आपको अच्छे से याद करना है, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं और पूछा भी जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, patient is experiencing mania says we can pen rain plan, this can be identified. ये रिसेंटली भी प्रीवियस NORCET में पूछा गया था, सेम एज इट इज सवाल पूछा गया था, लट पट कट चट इस प्रकार से वहां पे ऑप्शन दिए गए थे। यहाँ पे कैन पेन रेन प्लान इस प्रकार से मतलब सेम एक रिदम में मेनिया का पेशेंट है जो बार बार एक ही रिदम में वो कुछ बोल रहा है, तो ये किसको आइडेंटिफाई कर रहा है, तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, क्लैंग एसोसिएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the term used to describe the irrational fear of being in placed away from the familiar setting of one's home, यानी घर को छोड़कर कहीं और जगह अगर किसी पर्सन को शिफ्ट किया जाता है तो उससे उसको क्या होता है, इरेशनल फियर होता है। वो जो फियर डेवलप होता है उस टर्म को क्या कहते हैं, तो ये टर्म आपकी कहलाएगी एगोराफोबिया। एगोराफोबिया जो है ये टर्म आपकी कहलाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a client is experiencing the feeling that armed force are out to kill him, this could be an example of, यानी कि एक पेशेंट ऐसा मतलब थिंक करता है, सोचता है कि ये जो आर्म्ड फोर्स है वो मेरे को मार डालेगी। बताइए किस टाइप का एग्जाम्पल, तो डिल्यूजन ऑफ प्रोसिक्यूशन का एग्जाम्पल है। ग्रैंडियोसिटी में तो पर्सन जो है अपने आप को महान समझता है, मतलब अपने आप को क्या समझता है, गॉड, जो कुछ भी है वो अपने आप को सब कुछ समझता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is not a symptom of alcohol withdrawal. Alcohol withdrawal का कौन सा सिम्टम नहीं है? रेडनेस ऑफ फेस ये अल्कोहल विड्रॉल में देखने को नहीं मिलेंगे। ट्रेमर्स होगा, प्रोफ्यूज स्वेटिंग होगी, परसिस्टेंट इंसोम्निया होगा, ये सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे, तीनों याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, distrust of other people and constant unwarranted suspicious suspicion is seen in which of the following personality disorder. कौन सी पर्सनालिटी डिसऑर्डर के अंदर क्या क्या देखने को मिलता है? डिस्ट्रस्ट, अदर पीपल के प्रति डिस्ट्रस्टनेस होगी एंड कंस्टेंट अनवारंटेड, मतलब दूसरों के प्रति ये सस्पिशियस रहेगा। कौन सी पर्सनालिटी डिसऑर्डर को इंडिकेट करता है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा पैरानॉइड पर्सनालिटी डिसऑर्डर। और ये पर्सनालिटी डिसऑर्डर को लेकर तो हर एक एग्जाम में यहाँ से सवाल बनता ही बनता है, इस टॉपिक को अच्छे से याद कर ही लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which of the following is not a sign of Alzheimer dementia? Alzheimer dementia कौन सा साइन नहीं है? Loss of weight, weight loss होना इसका कोई साइन नहीं है। मेमोरी लॉस होगी, डिसओरिएंटेशन होगा, मिसप्लेसिंग थिंग होगी, ये तीनों सिम्टम्स आपको याद करने, तीनों साइन जो अल्जाइमर डिमेंशिया में देखने को मिलेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is the risk factor of mania patient with suicide tendency. Mania patient में जो सुसाइड की टेंडेंसी है उसके रिस्क आपको पूछा गया है, तो कौन सा रिस्क जो है फैक्टर है जो सुसाइड की टेंडेंसी को बढ़ा सकता है मेनिया के पेशेंट के अंदर, तो आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ग्रैंडियोज आइडियाज। ग्रैंडियोज आइडियाज का मतलब जैसे कि मैंने आपको अभी भी बताया, ग्रैंडियोसिटी का मतलब पर्सन जो है अपने आप को सब कुछ समझता है। तो जो पर्सन सुसाइडल टेंडेंसी यानी कि जो सुसाइड करने वाला होगा, जो साइकेट्रिक पेशेंट है, वो आपसे बहुत ही अच्छे तरीके से पेश आएगा, मतलब अच्छी अच्छी बातें आपसे करेगा, तो समझ जाना वो पेशेंट सुसाइड करने की फिराक में है, ठीक है। तो ग्रैंडियोज आइडियाज अगर वो पेशेंट के अंदर डेवलप हो रहे हैं, मतलब या फिर आपको बता रहा है, मतलब सुसाइडल टेंडेंसी उसके अंदर डेवलप हो रही है, वो अपने आप को अच्छा महसूस करेगा, ठीक है। तो ऐसे पेशेंट्स का आपको विशेष तौर से ध्यान रखना होता है जब भी आप साइकेट्रिक हॉस्पिटल में जॉब कर रहे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, relatives to Mr. Alex admitted to psychiatric hospital after the application made to magistrate supported uh, by two medical officers. According to Indian Mental Health Care Act, Mr. Alex got admitted under which of the following type of admission? देखिए यहाँ पे मिले जो मिस्टर एलेक्स है इसको मजिस्ट्रेट सपोर्टेड के द्वारा दो डॉक्टर जो है, दो जो मेडिकल ऑफिसर्स है, उनके मतलब ऑब्जर्वेशन के बाद में पेशेंट को जो है एडमिट किया गया है। और इस पेशेंट का जो मतलब जो टाइप ऑफ एडमिशन होगा वो क्या होगा, Indian mental health care act के तहत जो टाइप होगा एडमिशन का वो कौन सा होगा, यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा admission under reception order. Reception order से एडमिशन जो है वो आपका टाइप कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is mean by thought broadcasting. Thought broadcasting का मतलब क्या है, सिंपल सा आपको इसका मीनिंग पूछा है तो आपका सही जवाब हो जाएगा delusion that one's thought can be heard by other. Delusions that one's thought can heard by others. यहाँ पे ऑप्शन सेकंड जो है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the purpose of social guidance is to. Social guidance का पर्पज क्या होता है, तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा develop leadership qualities. Develop leadership qualities. Next question देखिए, the subject matter clinical experience and practices that faculty plans and implements for the particular group of student is called. देखिए यहाँ पे ये अभी रिसेंटली सवाल पूछा गया था कि सब्जेक्ट मैटर जिसमें क्लिनिकल एक्सपीरियंस है, प्रैक्टिस है एंड फैकल्टी प्लान्स जो इम्प्लीमेंट किए जाते हैं पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स के लिए, वो क्या कहलाता है, तो ये आपका कहलाता है क्यूरिकुलम। ये क्या कहलाता है, क्यूरिकुलम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, The supervisory style where is nursing supervisory behaves like a parent and give constant guidance and direction to his and her subordinates is called as. देखिए यहाँ पे सुपरवाइजरी स्टाइल आपको बतानी है जिसमें Nursing सुपरवाइजर बिहेव करता है like a parent and give constant guidance, मतलब जो भी Nursing सुपरवाइजर है वो एज ए पेरेंट्स बिहेव करता है और साथ ही साथ अच्छे से गाइड जो है और अच्छी डायरेक्शन के अंदर लेके जाता है, फिर अच्छी डायरेक्शन प्रोवाइड करवाता है। ये सुपरवाइजरी स्टाइल क्या कहलाती है? ये कहलाती है बेनिवोलेंट स्टाइल। याद करना ऐसे क्वेश्चंस पाँच सात क्वेश्चंस तो ऐसे होते ही हैं जो आप पहली बार एग्जाम में देखते हैं, तो ये स्टाइल आपको याद रखनी है, बेनिवोलेंट स्टाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the answerability of a staff nurse, uh, to his and her nursing superintendent is known as. देखिए यहाँ पे सिंपल सा पूछा गया है, आंसरेबिलिटी, जो भी स्टाफ नर्स है उसकी आंसरेबिलिटी Nursing सुपरिंटेंडेंट के प्रति क्या कहलाती है? वो आपकी कहलाएगी अकाउंटेबिलिटी। क्या कहलाएगी? अकाउंटेबिलिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the process of analysing the intrinsic value of the material for achieving the objectives of an organisation is called. यानी कि वो प्रोसेस जिसमें एनालिसिस किया जाता है intrinsic values of the material को and achieving the objective and achieve किया जाता है ऑब्जेक्टिव। तो इस टाइप का जो ऑर्गेनाइजेशन का जो मतलब एनालिसिस की जो प्रोसेस है ये क्या कहलाती है? तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा value analysis, option fourth. Next question देखिए, a superior and subordinate relationship based on the number of level of responsibility reaching from the top of the bottom of the organization is called as. Superior and subordinate जो रिलेशनशिप होता है जिसमें number of level of responsibility है and reaching from top to bottom, top to bottom जो है इसमें रेस्पॉन्सिबिलिटी रहती है ऑर्गेनाइजेशन की। बताइए ये मतलब किसकी डेफिनेशन है? यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा स्केलर चेन। स्केलर चेन की ये कंप्लीट डेफिनेशन दी हुई है। मैंने अभी भी आपको बताया कि चार पांच क्वेश्चंस तो ऐसे होते हैं जो आप पहली बार पढ़ते हैं, तो आप ये चार पांच जो भी क्वेश्चंस यहाँ पे नए आए हैं इनको अच्छे से याद कर ही लेना। A type of sampling method is used, uh, that is used whenever the hard to locate subject by the researcher own self is called as. Hard to locate subject जो है कौन से टाइप की वो सैम्पलिंग है जिसमें, uh, यूज किया जाता है रिसर्चर जो है ऑन सेल्फ को हार्ड टू लोकेट सब्जेक्ट के प्रति, तो इसको क्या कहते हैं सैम्पलिंग, ये कौन से टाइप की सैम्पलिंग कहलाती है? तो आपकी सही जवाब हो जाएगा यहाँ पे स्नोबॉल सैम्पलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the technique that measures, uh, measures a person response to unstructured stimulus is known as. देखिए यहाँ पे एक चीज तो आपको समझ में आ गई होगी कि जो DSSSB exam लेने जा रहा है इसमें टेक्निकल जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें हर एक सब्जेक्ट से क्वेश्चन कवर किए जाएंगे।
हर एक सब्जेक्ट से आपको क्वेश्चन मिलेंगे मिलेंगे। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, टेक्निक, कौन सी वो टेक्निक है जिसमें पर्सन्स के रेस्पॉन्स जो है अनस्ट्रक्चर्ड स्टिमुलस के प्रति मेजर किए जाते हैं, इसको कहते हैं प्रोजेक्टिव टेक्निक। क्या कहते हैं इसको? Projective technique. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in cross sectional research design, cross sectional research design के अंदर जो डाटाज होते हैं वो को किस प्रकार से होते हैं, क्या डाटाज के रिलेटेड आपको बताना है, तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा the data is collected to particular point. एक पर्टिकुलर पॉइंट से जो है डाटाज को कलेक्ट किया जाता है, किसके अंदर? क्रॉस सेक्शनल रिसर्च डिजाइन के अंदर। ये था अपना सेकंड लास्ट क्वेश्चन और आज के हमारे सेशन का लास्ट क्वेश्चन। आज आपको ऐसा लगा होगा कि बहुत फास्टली जो है क्वेश्चंस हो चुके हैं, तो ऐसे ही आपको नीड है, कोई बात नहीं, हम ऐसे आपको प्रोवाइड करवा देंगे। देखिए यहाँ पे next and last question, the measurement of numerical values of population is called. Population की जो न्यूमेरिकल वैल्यूज है उसको मेजरमेंट करने को क्या कहते हैं, तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा पैरामीटर। ऑप्शन सेकंड जो है वो आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा। तो ये थे अपने 200 क्वेश्चंस, यानी कि जो 100 क्वेश्चंस है टेक्निकल वो कंप्लीट हो चुके हैं और टाइम यहाँ पे देख सकते हैं 25 मिनट अभी हुए हैं, तो 26 मिनट में मैंने आपको कहा था 25 टू 30 मिनट में हम पूरे सेशन को कंप्लीट कर देंगे और ऐसे ही सेशन की आपको ज़रूरत है, कोई बात नहीं, ऐसे हम प्रोवाइड करवा देंगे, कोई इश्यू नहीं है। आपके क्वेश्चंस जो है क्लियर होने चाहिए, आपके क्वेश्चंस जो है वो आपको याद होने चाहिए। प्रीवियस ईयर के ऐसे पेपर्स जो आपके हो रखे हैं वो आपको याद होने होने चाहिए। जो भी क्वेश्चंस आप लोगों को बताएंगे इन क्वेश्चंस को तो आपको अच्छे से याद करना ही करना है। यहाँ से कुछ क्वेश्चंस रिपीट हो सकते हैं, तो हर एक क्वेश्चन को अच्छे से याद करना है और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट नॉन टेक्निकल जो पार्ट है इसका, उस पेपर के मतलब उस क्वेश्चंस के साथ में जो आपके नॉन टेक्निकल के इसमें बच गए हैं। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा और अपनी तैयारी को बेस्ट से बेस्ट करते रहिएगा। Thank you so very much.